हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सभी का एक नए वीडियो में। और आज के वीडियो में बहुत ही मज़ेदार धमाल होने वाला है। उस दिन का वीडियो है जब मैं अपने मायके गई हुई थी और इनको जो है अपना, अपने लिए लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर सब चीज़ें बनानी थी। तो शुरुआत करते हैं। आपने देखा होगा फर्स्ट ऑफ ऑल ये हड़बड़ी में आए, मैं मतलब ये कर रहे हैं और मैं नरेट कर रही हूँ कि ये क्या क्या कर रहे हैं मेरे हिसाब से। तो आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी इंजॉयबल लगेगी। अगर आपको मज़ा आएगा ये वीडियो देखने में तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो शुरू करते हैं। पहले ही स्टार्टिंग में देखिए कैसे हड़बड़ी में आए, एकदम क्या बनाऊं क्या बनाऊं क्या बनाऊं, और उसके बाद इनको फिर केले दिखे और अब केले के साथ जो है आ, कुछ बनाने का ये सोच रहे हैं। तो लेट्स सी क्या बनाते हैं ये। तो साफ़ सफाई का ध्यान रखा जा रहा है बड़े मस्त तरीके से और केले छील छाल के डाल दिए गए हैं जार में। और चीनी का चम्मच है, छोटा चम्मच है, लेकिन उतनी चीनी नहीं खानी है, बीवी घर पे नहीं है ना। तो देखो ज़रा इतना मोटा चम्मच लिया और कितना भर भर के चीनी डाली है। और उसके बाद आ गया दूध। तो लग रहा है कि बनने जा रहा है yummy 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 delicious banana shake. तो मिक्सी का जार बंद होते हुए मिक्सी चलना शुरू। और साइड में आप देख सकते हो राइट साइड में, एक्सट्रीम राइट साइड में एक लौकी सड़ी हुई दिख रही है। तो ये पतिदेव ने लौकी अच्छे से साड़ सूड़ के रख दिए साइड में। और अब banana shake is ready to drink. Check किया जा रहा है कैसा बना है, थोड़ा सा ग्लास खाली किया जा रहा है ताकि उसको और भरा जा सके। <laughs> तो इस तरह से। और बताइएगा ज़रूर आपको वीडियो कैसी लगी। फ़नी वे में मैं इसको नरेट कर रही हूँ। और देखिए साफ़ सफाई का पूरा ध्यान है, जार को धो दिया गया है साथ साथ। और अब मुझे लग रहा है बादाम रखे गए हैं डेकोरेशन के लिए। तो हाँ जी, ये आ गया है चौकला और इसके ऊपर जो है चॉपिंग होगी आमंड्स की। तो यहाँ पर डेकोरेशन के लिए बादाम को क्रश कर लिया गया, बादाम शेक मतलब बनाना शेक रख दिया गया है। अब जगह पे ठिकाने लगा दिया गया है। देखते हैं क्या पता पी लिया है या ठिकाने लगाया है, लेट्स सी आगे। उसके बाद आ गई है ब्रेड, और ब्रेड के लिए ऑनियन पील करके रख दिए। इनकी कटिंग हो रही है, चॉपिंग हो रही है। और इस तरह से इन्होंने चॉपिंग करना शुरू किया और राउंड राउंड शेप में जो है कट किया है ऑनियन। और साथ में इन्होंने लिया है क्यूकम्बर और टमाटो भी मेरे को दिख रहा है। तो यानी मतलब कि फुल न्यूट्रिशियस ब्रेड के साथ कुछ रेसिपी बनने वाली है। लेट्स सी क्या बनेगा। तो मैं भी आगे आगे नरेट कर रही हूँ। उन्होंने मेरे को वीडियो दी थी कि देख मैंने इस तरह की वीडियो बनाई है तुम्हारी रिक्वेस्ट पर, तो अब तुम इसे एडिट करो। तो मैं एडिट करने लगी हुई हूँ, मतलब वॉइस ओवर और ये सब चीज़ें जो है। और इसके बाद टमाटोज़ भी चॉप हो गए हैं और अब निकल चुकी है टोस्टिंग मशीन यानी टोस्टर। और ये आ, बताने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पे मैंने इनकी वॉइस कट कर दी है क्योंकि मैं ही अपनी वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो यहाँ पर ये है अचारी मियोनीज़ और प्लेन मियोनीज़ इन्होंने यूज़ नहीं की, तो अचारी मियोनीज़ यूज़ की, कुछ नहीं डाला इन्होंने बाकी। और इसके बाद अच्छे से स्प्रेड करते हुए आ, मतलब यहाँ पे ये बोल भी रहे हैं एक्चुअली, पता है शेफ़ बने हुए हैं यहाँ पे। तो मैं बताती हूँ आपको थोड़ी सी वॉइस।
पहले उसके बाद ही वो करो, इसको टोस्टर के अंदर डालो।
तो ऐसा ऐसा प्रोसेस है। अब मुझे लग रहा है ये सैंडविच बन रही है, काफ़ी न्यूट्रिशियस लग रही है। आप भी बताना आपको कैसी लग रही है। तो इस तरह से इन्होंने सारी जो भी वेजीज, ऑनियन, टोमेटो, क्यूकम्बर वगैरह सारा का सारा स्प्रेड कर दिया इसके ऊपर, ब्रेड के ऊपर। ऊपर से दूसरी ब्रेड रख देंगे और उसके बाद उसको टोस्टर में टोस्ट होने रख देंगे। That's it. अच्छा, दूसरी ब्रेड पे भी इन्होंने कोटिंग की है मेयोनीज़ की। और ये ब्रेड्स गई टोस्टर में पकने के लिए। तो देखते हैं कैसे कैसे पकाते हैं, क्या पता जला हुआ निकल के आती है बाहर ब्रेड, या फिर देखते हैं देखते हैं क्या क्या होता है। तो इस तरह से। और यहाँ पर बाकी की सैंडविचेस भी इन्होंने रेडी करके रख लिए हैं। अब साफ़ सफाई का देखिए फिर से ध्यान है। चॉपिंग बोर्ड यानी जो भी है चौकला है वैसे हमारा, वो सब हटा दिया और ये पील आउट्स जो हैं डाल दिए पन्नी में, है ना। इस तरह से साफ़ सफाई का ध्यान रखा गया बिल्कुल। हाथ भी साफ़ किए जा रहे हैं साथ के साथ। और अब बारी आ गई मेयोनीज़ को रखने की।
है ग्रीन लाइट का, बस ग्रीन लाइट होते ही एक इसको भी टोस्टर के अंदर डालेंगे। फिर वीडियो क्यों बना रहे हैं? वाइफ ने बोला था एक आध वीडियो बना लो, मायके गई हुई है वाइफ, तो टोस्ट बनाते हैं। <laughs> दो टोस्ट जो भी डाले थे वो बन के तैयार हैं। एक लास्ट वाला डाला है इसमें, करते हैं कट।
ओ एम जी, इतना क्रिस्पी क्रिस्पी सैंडविच बना है, बहुत ही अच्छे से टोस्ट हुआ है, मतलब कि खाने की इच्छा हो रही है देखते ही। आप भी बताइएगा आपको कैसा लगा। तो एक हाथ से इन्होंने पकड़ा हुआ है कैमरा, दूसरे हाथ हाथ से ये जो है कटिंग कर रहे हैं। तो भाई देखो टैलेंट दिख रहा है। आ, मेरे मतलब मैं यूट्यूबर हूँ, मेरे साथ रहते रहते देखो थोड़ी बहुत यूट्यूबिंग जान गए हैं। <laughs> तो इस तरह से इन्होंने कटिंग कर ली और फिर उसके बाद प्लेट में जो है डेकोरेशन कर रहे हैं। डेकोरेशन भी मस्त की हुई है यार, मतलब कि बहुत फ़ायदा उठाया जा रहा है, बीवी घर पे नहीं है तो टेस्टी टेस्टी अपने लिए नाश्ता बनाना, वाओ। और उसके बाद जो है ये देखिए बनाना शेक आ गया। बताइएगा वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching, bye.